हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? मैं जल्दी से वीडियो डालने वाला हूं, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें, Subscribe करें और Share करना ना भूलें। गाइस, आज का जो वीडियो है वो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि इसमें जो स्कूल के बच्चे हैं, आपको तो पता है बच्चों का स्कूल सुबह से होता है और बच्चे सुबह नहीं नहाते क्योंकि पानी ठंडा होता है, है ना बच्चों? इसलिए इसमें एक जो डॉल है उसे नहाने के लिए लेके जाने वाले हैं हम। तो ये वीडियो को एंड तक के लिए देखें क्योंकि ये वीडियो बहुत मज़ेदार होने वाला है। चलिए देखते हैं इस वीडियो को।
मायरा हर्ष, चलो तुम दोनों को आज ठंडे ठंडे पानी से नहा देता हूँ। बहुत दिन हो गए हैं तुम दोनों को नहाए हुए, आज तुम दोनों को नहाना ही होगा, चलो जल्दी। नहीं पापा नहीं, आज मैं नहीं नहाऊंगा, आप जाकर नहा लीजिए पापा, मुझे रहने दीजिए। नहीं हर्ष नहीं, तुम्हें नहाना ही होगा, समझे? नहीं पापा, नहीं नहाऊंगा।
अब क्या होगा हर्ष भैया, लगता है पापा हम दोनों को नहा कर ही रहेंगे। अरे अंकल तो मायरा हर्ष को नहाने के लिए बोल रहे हैं, अंकल मुझे भी नहाने के लिए कहेंगे, उससे पहले मैं कंबल ओढ़कर सो जाती हूँ। गोल्डी कंबल ओढ़कर सो जाती है। हाँ, अब अंकल को लगेगा मैं बहुत ही गहरी नींद में सो गई हूँ। <laughs>
तुम दोनों ऐसे नहीं मानोगे, रुको। नहीं पापा नहीं, पापा नीचे उतारिए।
कार्तिक मायरा हर्ष को बाथरूम में लेकर जा रहे हैं।
पापा पानी बहुत ठंडा होगा, मुझे सर्दी लग जाएगी, प्लीज पापा मुझे नीचे उतार दीजिए, उतार दीजिए ना पापा। अरे शांत रहो हर्ष, अगर तुम दोनों नहा लोगे तो मैं तुम दोनों को एक चॉकलेट खाने के लिए दूंगा। पापा बिना नहाए चॉकलेट नहीं दे सकते हैं क्या? अरे नहीं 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 मिलेगा, पहले तुम दोनों को नहाना ही होगा। चलो बाथरूम में तो आ गए, अब जल्दी से नीचे उतर जाओ। हर्ष पहले तुम्हें नहा देता हूँ, उसके बाद मायरा को नहा दूंगा। पानी ठंडा होगा तो मैं नहीं नहाऊंगा। अरे पानी तो गर्म है। पापा मैं खुद नहा लूंगा, पहले आप नहा लीजिए। नहीं नहीं हर्ष, तुम अच्छे से नहीं नहाते हो, इसलिए मैं तुम्हें नहा देता हूँ।
पापा मुझे शैम्पू करना है अपने बालों में, शैम्पू कहाँ है, मुझे दीजिए ना।
ओ नहीं मायरा, शैम्पू तो घर पर ही भूल गया, जाओ मम्मी से मांग कर लाओ।
ठीक है पापा, मैं अभी शैम्पू मांग कर लाती हूँ, तब तक आप हर्ष भैया को नहाइए। शैम्पू करने का तो मेरा बहाना है, अब मैं यहाँ से भाग जाती हूँ। <laughs>
चलो हर्ष आराम से बैठ जाओ, पहले मैं तुम्हें साबुन लगा देता हूँ।
पापा हर्ष भैया को नहाने में बिजी हो गए, तब तक।
हम्म, ये बाल्टी कितना ज़्यादा भारी है, मैं इसे निकाल ही नहीं पा रही हूँ। नैन्सी जल्दी पानी लेकर आओ, क्या कर रही हो?
भैया कुएं से बाल्टी निकल ही नहीं रहा है।
अरे तुमसे तो कुछ नहीं होता है, रुको मैं अभी आता हूँ।
अरे नैन्सी क्या कर रही है, मैं अभी जाकर देखती हूँ। नैन्सी तुम कुएं में क्यों झांक रही हो, कोई कुएं में गिर गया है क्या?
अरे मायरा, कुएं के पास मुझे ही जाना होगा, नैन्सी से तो बाल्टी निकलेगा ही नहीं।
रवि ट्रैक्टर से नीचे उतर जाता है।
हट जाओ नैन्सी, मैं देखता हूँ।
चले गए क्या? अरे हाँ, मायरा हर्ष तो नहाने चले गए। कार्तिक हर्ष को साबुन लगा रहे हैं।
पापा जल्दी पानी डालिए पापा, आंखों में मिर्ची की तरह लग रही है पापा, जल्दी पानी डालिए। अरे हो गया हर्ष, रुको अभी डालता हूँ। पापा मैं हर बार कहता हूँ मुझे साबुन मत लगाया कीजिए, लेकिन आप तो हमेशा मुझे साबुन लगा देते हैं। अरे कुछ नहीं होगा हर्ष। मायरा साबुन लाने गई थी लेकिन अभी तक नहीं आई, कहाँ रह गई मायरा? मुझे तो लगता है मायरा बहाना बनाकर कहीं भाग गई। अरे हाँ, मायरा को गए हुए दस मिनट हो गए, अभी तक तो आ जाना चाहिए था। कहीं जाकर छुप तो नहीं गई नहाने के डर से? हाँ पापा, ऐसा ही हो सकता है।
रवि नैन्सी मुझे कुएं से बाहर निकालो। अरे मायरा, मैंने मना किया था ना कुएं से पानी नहीं निकालने के लिए, लेकिन तुम तो मानती ही नहीं हो। चलो इधर अपना हाथ करो, मैं अभी तुम्हें बाहर निकाल देती हूँ।
कुछ नहीं होगा मायरा, घबराओ नहीं, जल्दी अपना हाथ इधर करो।
अरे हो गया मायरा, घबराओ नहीं, मुझे जल्दी कुएं से बाहर निकालो, जल्दी निकालो। इधर से पूनम, पिंकी और रिंकी भी आ जाती है। बचाओ मुझे, कुएं से बाहर निकालो। अरे नैन्सी के घर से ये शोर कैसा, चलो चलकर देखते हैं। लगता है कोई मुसीबत में है, जल्दी चलो।
अरे यहाँ पर इस ट्रैक्टर में कौन पानी भर कर रखा है?
अरे ये तो पुल की तरह लग रहा है, मन तो कर रहा है इसी में नहा लूं। <laughs> अरे हाँ पूनम, मैं पहली बार देख रही हूँ ट्रैक्टर में पानी भरा हुआ, मैं भी पास आकर देखती हूँ।
हर्ष जाकर देखो तो मायरा क्या करने लगी, अभी तक नहीं आई। ठीक है पापा, आप नहाइए, तब तक मैं अभी मायरा को बुला कर लाता हूँ। आज तो मायरा को नहाना ही होगा, वो बचकर यहाँ से नहीं भाग सकती। मायरा, अरे मायरा कहाँ चली गई? गोल्डी दीदी आप जग गई? मायरा आपके पास तो नहीं छुपी है?
नहीं हर्ष, मायरा मेरे पास नहीं है, वो तो बाथरूम में है ना।
अरे नहीं गोल्डी दीदी, मायरा बाथरूम में नहीं है, वो तो मम्मी से शैम्पू मांगने आई थी।
क्या हर्ष, लेकिन मायरा यहाँ पर नहीं आई है।
अरे तो फिर ये मायरा कहाँ चली गई? वो बहुत तंग करती है, आज तो मैं उसे नहीं छोड़ूंगा, जा रहा हूँ बाहर ढूंढने। अच्छा मैं अभी छत पर जाकर देखता हूँ, कहीं मायरा मम्मी के पास होगी। मम्मी, मम्मी, मायरा छत पर है क्या?
गीता छत पर से नीचे आ रही है। अरे क्या हुआ हर्ष, इतना क्यों चिल्ला रहे हो? मैं तौलिया लेकर आ रही हूँ ना।
नहीं मम्मी, मैं तौलिया नहीं ढूंढ रहा हूँ, मैं तो मायरा को ढूंढ रहा हूँ। मायरा नहाने के डर से ना जाने कहाँ भाग गई है।
क्या ये क्या कह रहे हो हर्ष, मायरा बाथरूम में नहीं नहा रही है?
हाँ मम्मी, मायरा नहीं नहा रही है, अभी पापा नहा रहे हैं बाथरूम में।
अच्छा ठीक है, चलो मैं अभी चलकर देखती हूँ आखिर ये मायरा कहाँ चली गई। ये तो हर बार नहाने के डर से कहीं ना कहीं भाग जाती है।
हाँ जल्दी आइए मम्मी, मैं जल्दी जल्दी नहा लेता हूँ, फिर मुझे ऑफिस के लिए भी निकलना है।
इधर कार्तिक भी नहाने लगते हैं।
मायरा, मायरा कहाँ चली गई मायरा? मायरा, अरे लगता है मायरा घर पर भी नहीं है, ये तो गीता का आवाज है। ये मायरा भी ना नहाने के डर से इधर उधर भाग जाती है। मायरा, अरे मायरा कहाँ चली गई? गीता, मायरा घर पर नहीं है क्या?
अरे नहीं कार्तिक जी, मायरा घर पर नहीं है, ना जाने कहाँ चली गई।
अरे तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है, हो सकता है मायरा नैन्सी के घर चली गई हो।
अरे हाँ, ये आपने सही कहा, मैं अभी नैन्सी के घर जाकर देखती हूँ।
अभी तौलिए से पोंछ लेता हूँ।
रवि, नैन्सी तुम दोनों यहाँ से हटो, मैं अभी मायरा को बाहर निकालती हूँ।
मायरा, लगता है तुम्हारा पैर कुएं में फंस गया है।
अरे हम दोनों उसी वक्त से तुम्हें निकाल रहे हैं, लेकिन तुम तो निकल ही नहीं रही हो। कहीं तुम्हारी मम्मी ना आ जाए, तुम्हारी मम्मी हम लोगों को बहुत डांटेंगी। अरे मम्मी नहीं आएंगी, तुम दोनों मुझे बाहर निकालने की कोशिश करो, कहीं पापा यहाँ ना आ जाए मुझे ढूंढते ढूंढते।
हर्ष नैन्सी के घर जा रहा है मायरा को ढूंढने।
मायरा, क्या तुम नैन्सी के घर हो? अरे ये तो मम्मी की आवाज है, अरे जल्दी निकालो मुझे बाहर।
अरे कुएं पर इतनी भीड़ क्यों है, मैं अभी देखता हूँ। अरे ये तो मायरा है कुएं के अंदर। मम्मी जल्दी इधर आइए, ये देखिए मायरा कहाँ गिर गई है। अच्छा मायरा, तो तुम्हें बाथरूम में नहीं नहाने का मन कर रहा था, इसलिए तुम कुएं में आकर नहा रही हो।
नहीं भैया, मैं कुएं में नहाने नहीं आई थी, वो तो बाल्टी निकालने के चक्कर में कुएं के अंदर गिर गई।
अच्छा हुआ मायरा तू कुएं में गिर गई।
अरे मायरा कुएं में कैसे गिर गई? हटो तुम लोग, मैं अभी मायरा को निकालती हूँ। दूसरी तरफ से एक सांप आ जाता है।
ये तो बहुत ही जहरीला सांप लग रहा है, पता नहीं कहाँ जा रहा है।
चलो मायरा, मैं तुम्हें अच्छे पानी से नहला देती हूँ। देखो बच्चों, तुम लोगों को कुएं से पानी नहीं निकालना चाहिए। तुम लोग कुएं के आसपास मत रहो, घर चले जाओ, वरना तुम लोग भी कुएं के अंदर गिर जाओगे।
ठीक है आंटी, मैं घर चला जाता हूँ।
अरे मेरे कपड़ों में कितनी मिट्टी लग गई, मैं जाकर अभी नहा लेती हूँ। रवि, नैन्सी, तुम लोग इधर आकर नहा लो।
अरे पूनम दीदी, ट्रैक्टर में मैं पानी रखा था नहाने के लिए, आप यहाँ से हट जाइए, मुझे नहाने दीजिए।
हाँ हाँ रवि, मैं थोड़ी देर में यहाँ से चली जाती हूँ, उसके बाद तुम नहा लेना।
चलिए मम्मी, अब घर चलिए।
हाँ हाँ चलो हर्ष। हर्ष और गीता अपने घर जाने लगते हैं।
अरे ये तो सांप है, अरे ये तो बहुत ही जहरीला सांप है, कहीं मुझे काट ना ले मम्मी।
अरे ये तो काला नाग है, ये कहाँ से आया? ये तो बहुत ही जहरीला है।
मम्मी चलिए दूसरे रास्ते से चलते हैं, वरना ये सांप हम लोगों को काट लेगा। अरे सांप आ गया, मैं अभी डंडे लेकर जाता हूँ। ये रहा बड़ा सा डंडा, मैं अभी ले लेता हूँ। आंटी घबराइए नहीं, मैं अभी डंडा लेकर आता हूँ। हटो हटो यहाँ से, हटो, भागो यहाँ से, भागो भागो भागो।
सांप डंडे के मार से वहाँ से भाग जाता है।
अरे वाह, रवि ने तो सांप को भगा दिया।
तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया रवि, सही टाइम पर तुम्हें डंडा मिल गया।
चलो ये सांप तो भाग गया। अच्छा ठीक है आंटी, अब आप अपने घर चले जाइए, कुछ नहीं होगा, सांप यहाँ से भाग गया है।
ठीक है रवि, हम लोग घर चले जाते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।
भाई मुझे तो बहुत मज़ा आया ये वीडियो देख के। आपको कैसा लगा जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। मैंने जो देखा हूँ इस वीडियो में, इसमें बहुत सारे टॉयज़ है, अलग-अलग किस्म के टॉयज़ है। एक सेट बनाया गया है और सेट में ऐसा दिखाया गया है कि जो बच्चे हैं उनको नहीं नहाना है, है ना। आपने देखा है जो छोटे बच्चे बहुत ही ज़िद्दी होते हैं, उन्हें खेलने के अलावा कुछ काम ही नहीं रहता है भाई। इसीलिए आप खेलो तो सही, खेलने के साथ साथ आपको बाकी होमवर्क भी करना है और डेली नहाना भी है और आपका ख्याल भी रखना है। इसीलिए इसमें जो डॉल बताई गई है वो डॉल बहुत ही आलिस है, वो कभी नहाती नहीं है, इसीलिए हमने उसको लेके गए हैं और वहाँ पे इस वीडियो में दिखाया गया है कि किस तरह से उसको एक गर्म पानी से नहलाया गया है। तो गाइस कैसा लगा ये आपको वीडियो? तो गाइस मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे, सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि अगला जो वीडियो है वो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है।